नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे शो में, जिसका नाम है स्वास्थ्य संजीवनी। स्वास्थ्य संजीवनी का उद्देश्य है कि हम सब एक स्वस्थ जीवन व्यतीत करें। आजकल जिस तरह से हमारी जीवन शैली है, हमारा लाइफस्टाइल है, सबसे ज्यादा प्रभाव इसका हमारी सेहत पर ही पड़ा है। शायद इसलिए आजकल बीमारियां बढ़ गई हैं, ना होने वाली बीमारियां हो गई हैं, लाइलाज बीमारियां हो गई हैं। स्वास्थ्य संजीवनी इन्हीं बीमारियों को लेकर आता है अपनी चर्चा में, और हम बात करते हैं इन बीमारियों का कारण, इनके लक्षण और इनका सटीक इलाज। आज भी स्वास्थ्य संजीवनी की कड़ी में हम जोड़ने वाले हैं एक और कड़ी। जी, आज हम आगे बढ़ाएंगे अपनी विमेन हेल्थ केयर सीरीज को। आज विमेन हेल्थ केयर सीरीज का तीसरा एपिसोड है, जिसमें हम बात करने वाले हैं बांझपन यानी infertility के बारे में। मैं दर्शकों को बता दूं कि विमेन हेल्थ केयर सीरीज के पिछले दो एपिसोड हमारे YouTube channel mangalmay digital पर स्ट्रीम हुए हैं, जिन पे हमने मासिक धर्म संबंधित बातें की हैं, मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स जिसे कहते हैं। हमने यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के बारे में बात की है, पीसीओडी के बारे में बात की है, गर्भाशय में रसोली यानी फाइब्रॉइड के बारे में और आदि ऐसी कई बातें हमने अपनी महिलाओं दर्शकों के लिए की हैं। तो आज भी हम अपनी चर्चा विमेन हेल्थ केयर सीरीज पे जारी रखेंगे और हम बात करेंगे infertility के बारे में। चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दें और हमारे चैनल mangalmay digital को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बुलाते हैं हमारे विश्वसनीय डॉक्टर अतुल को शो में। मैं दर्शकों को बता दूं कि जो डॉक्टर अतुल हमें सॉल्यूशन बताते हैं, जो इलाज बताते हैं, उससे आज हजारों लोग लाभान्वित हो रहे हैं। उसके लिए हम जितना भी अभिवादन करें डॉक्टर साहब का कम है। तो चलिए स्वागत करते हैं डॉक्टर साहब का एक बार फिर से हमारे शो में। नमस्कार डॉक्टर साहब, आपका शो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार। सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार, सभी महिलाओं को मेरा नमस्कार।
अब हम जानना चाहते हैं आपसे डॉक्टर साहब कि infertility का कारण क्या है?
जैसे अभी ये जो है ये infertility है, ये जो वंध्यत्व है, तो ये दोनों भी तरफ से हो सकता है।
जी
एक ये ऐसा नहीं कि केवल महिलाओं में ही तकलीफ हो सकती है, ये पुरुष में भी हो सकती है, महिलाओं में भी हो सकती है, दोनों तरफ से हो सकती है। अभी जैसे सबसे पहले हमें ये समझना है कि ये होता क्या है, वंध्यत्व यानी क्या, infertility यानी क्या। infertility यानी क्या है कि कुछ ना कुछ शरीर में हमारे जो गोनाड्स होते हैं, जो हमारे मतलब जहाँ से स्त्री में स्त्री बीज बनता है और पुरुष में जहाँ से शुक्र बनता है, वो जो संस्था है जो प्रकृति ने रखा हुआ है, उसमें कुछ ना कुछ तकलीफ हुई, उसमें कुछ तकलीफ होना, ताकि उससे फिर आने वाली जो संतानें हैं जो उस तरह से, तो वो वहाँ से कुछ ना कुछ रुकावट पैदा होना। तो ये infertility जैसे अगर हमने देखा जाए तो पुरुषों में अपना कारण है, महिलाओं में कुछ अपना कारण होता है। अगर महिलाओं में देखा जाए, अगर महिलाओं के लिए अगर हमने उसका विस्तृत जानकारी अगर ले कि भाई महिलाओं में infertility का कारण क्या है, आजकल का सबसे बेसिक कारण अगर हमने देखा जाए तो हमने गए एपिसोड में हमने जो PCOD के में हमने जो डिस्कस किया था, जो हार्मोनल इम्बैलेंस, जो हार्मोन्स होते हैं जिस तरह से सीक्रेट होने चाहिए होते हैं प्राकृतिक रीति, जो आजकल बच्चों में, महिलाओं में नहीं दिखाई दे रहे हैं कुछ कारणवश, क्योंकि आजकल का खान पान का वो सबसे बड़ा कारण है। दूसरा हमने थोड़ा सा और डिस्कस किया था कि थोड़ा सा साइकोलॉजी भी इसके पीछे होता है और शारीरिक कुछ और ऐसे तकलीफ है। जैसे अभी थोड़ा सा हम डालते हैं, जैसे अभी देखो स्त्री शरीर अगर देखा जाए तो उसमें प्रकृति ने, भगवान ने एक गर्भाशय दिया हुआ है और गर्भाशय के बाजू में दो अंडकोश दिए हुए हैं। गर्भाशय का काम यह होता है कि जो होने वाला बच्चा है उसको पकड़ के रखना और वहाँ पर उसकी ठीक से उसका ग्रोथ होना, उसका बराबर से उसकी पनपना, वो होता है गर्भाशय में। पर गर्भाशय के बाजू में जो अंडकोश दिए होते हैं वहाँ पर बीज बनता है, जिसको स्त्री बीज बोलते हैं, जो हर महीने महिलाओं में बनता है और जब बच्चा नहीं रुकता है तो मासिक धर्म के द्वारा वो बाहर निकाला जाता है। इस तरह से साइकिल चलती रहती है। जब से महिलाओं में साइकिल शुरू होती है और जब तक उनको महिलाओं में साइकिल बंद नहीं होता 45 साल की उम्र में आसपास, तब तक ये मंथली मतलब आना चलता रहता है और वो बीज बनता रहता है। वो बीज इसीलिए बनता रहता है ताकि कहीं बच्चा रुक ना जाए। तो कुल मिला के ये जो कारण अभी ये इसमें क्या, अभी ये सिस्टम में क्या क्या हो सकता है, देखो जैसे बीज जहाँ बनने की जगह है, बीज जहाँ ओवरीज बोलते हैं महिलाओं में, अगर किसी महिलाओं में ये बीज अगर किसी फॉल्टी बना, अगर उसमें बराबर से नहीं बन पाया तो बच्चा होने में बड़ी दिक्कत होती है। या फिर किसी महिलाओं में जैसे अभी शुक्र जो जाना चाहिए बराबर से, मैंने बताया कि गर्भाशय और अंडाशय के बीच में जो नली होती है वहाँ तक पहुँचना है शुक्र को, और वहाँ तक पहुँचने में अगर कोई तकलीफें हैं तो फिर वो दिक्कत हो सकती है, तभी भी बच्चा होने में दिक्कत हो सकती है।
तीसरी बात कि जैसे कुछ कारण बनते हैं, पिट्यूटरी ट्यूमर होते हैं, वहाँ से अगर अब बराबर से हार्मोन ना बनना, इसलिए बीज ना बनना, और फिर ट्यूबरकुलोसिस एक ऐसी बीमारी है कि जो बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, फिर भी कई महिलाओं में ऐसा देखा गया है कि ट्यूबरकुलोसिस से भी वो तकलीफें होती है, बीज बराबर न बनता है, तो उसको भी ट्रीटमेंट करके फिर हमें उसको करके फिर वो बीज बराबर बन के फिर बच्चा होता है, मतलब कुल मिला के वो कारण होता है। तो ये जो कारण होते हैं ये समय एक्चुअली पेशेंट जैसे सामने आते हैं तो उस हिसाब से हमें जानकारी लेके उसको देना पड़ता है। पर कॉमनेस्ट कॉज जो होता है इन दिनों में वो होता है कि बराबर बीज न बनना, और वो जो बीज बनता है स्त्री बीज वो परिपक्व ना होना, परिपक्व नहीं बनता है, क्योंकि एक बीज की कुछ आयु होती है, 38 से लेकर 48, 36 से लेकर 48 घंटे तक वो बराबर बीज अगर हेल्दी है तो वो उतना उसकी लाइफ है। बराबर से न बनने से हो सकता है कमजोर, जैसे बनने के बाद भी अगर तुरंत मर जाना, इस तरह से कभी कई स्त्रियों में दिखाई देता है, तो वो उस कारण बच्चा होने में दिक्कत होती है।
तो जिस तरह से आपने हमें बताया कि जो नेचुरल प्रोसेस होती है फर्टिलाइजेशन का वो डिस्टर्ब हो गया है, जो नेचुरल मैकेनिज्म है वो डिस्टर्ब हो गया है, जिसकी वजह से infertility महिलाओं में या पुरुषों में देखी जाती है। महिलाओं की बात करते हैं क्योंकि हमारी ये विमेन हेल्थ केयर सीरीज है, तो मुख्यतः क्या कारण है जिसकी वजह से ये जो नेचुरल प्रोसेस है वो डिस्टर्ब हो गई है?
वही तो जानना, अभी तो अकेला हमने ये जान, अभी देख रहे थे कि क्या क्या कारण बन सकते हैं, ये कारण हम जान रहे थे, पर उसका मूल कारण जैसे हार्मोनल इम्बैलेंस जो होता है, हमने कई बार डिस्कस जो किया था, हमने बताया था कि एस्ट्रोजन नाम का जो हार्मोन है वो आएगा ब्लड में और उसको जाना है ओवरीज तक, और ओवरीज में जाके उसको अपना काम करना है बीज बनाना।
जी।
तो क्या होता है कि ज़्यादातर ये प्रोसेस में क्या होता है कि अगर हेल्थी बैक्टीरिया है हमारे शरीर में तो ये प्रोसेस एकदम ठीक से मेंटेन होती है। वो बराबर से बैक्टीरिया ले जाएगा एस्ट्रोजन को वहाँ पर अपने टारगेट पर और अपना ग्लूकोज खा लेगा, क्योंकि टारगेट में ले जाने के लिए उसको फूड की जरूरत है। बैक्टीरिया तो अपना वो ग्लूकोज, वो माइक्रो होता है, एकदम माइक्रो लेवल पर होता है, ये हमने आंखों से नहीं देख सकते। तो ये चीज़ माइक्रो होती है, तो बैक्टीरिया उसको ग्लूकोज को कंज्यूम कर लेता है और बराबर अपना वो एस्ट्रोजन को अपने टारगेट सेल पर पहुंचा देता है। पर जहां किसी शरीर में ये बैक्टीरिया हेल्दी नहीं रहते हैं, हेल्दी बैक्टीरिया ना रहते हैं, तो ये प्रोसेस गड़बड़ा जाता है और ये इम्बैलेंस ही फिर धीरे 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 पीसीओडी का रूप लेता है। पीसीओडी फिर वहाँ पर गांठें बनने जाती हैं, क्योंकि फंक्शन जो फीडबैक मिलना चाहिए उस तरह से नहीं होता है, तो शरीर में उससे फिर जैसे हेमोरेजिक सिस्ट वगैरह ऐसी सिस्ट फॉर्मेशन होती है और फिर वो ऐसा ही हैम्पर्ड रहता है, फिर वो एक बराबर नहीं बनता महिला में, बच्चियों में, और उनको फिर मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम भी होते हैं। कई देखा है हमने पीसीओडी के कईयों केसेस होते हैं। और मैंने कई बार भी बताया कि आजकल के लगभग जिनको मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है उनमें बच्चों में 60 से 70% बच्चों में पीसीओडी दिखाई देता है। तो ये कारण होता है ज़्यादातर कॉमन कॉज एकदम। फिर बाद में फैलोपियन ट्यूब्स ब्लॉक होना, और फिर और भी दूसरे कारण होना, ये अगर समझ में मतलब वो उसका फिर सॉल्यूशन देके हम उनको फिर उनको रेगुलेट कर सकते हैं और फिर बीज बराबर बन जाए तो फिर बच्चा होने में सुविधा हो सकती है। तो ये कारण ज़्यादातर हमने देखा गया है।
तो जिस तरह से आपने हमें बताया, आज भी आपने पहले के एपिसोड्स में भी हमें बताया है कि ये जितनी भी नेचुरल साइकिल्स डिस्टर्ब होती हैं ये हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से होता है। ये हार्मोनल इम्बैलेंस जो है ये इसका कारण होता है कि हमारे जो बॉडी में जो फ्रेंडली बैक्टीरिया है वो घटकर जो रेजिस्टेंट बैक्टीरिया है वो बढ़ जाते हैं। तो क्या हम कह सकते हैं सीधा सीधा कि आजकल का जो हमारा लाइफस्टाइल है और जो हमारा खान पान है उसकी वजह से ही ये रेजिस्टेंट बैक्टीरिया बढ़ रहे हैं और हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है?
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। मैं बोल रहा हूँ ना कि हम जो आजकल का जो न्यूट्रिशन है, आजकल के बच्चे जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर्स, न जाने क्या-क्या खा रहे हैं। न्यूट्रिशन न मिलने से केवल तो खा तो रहे हैं, पर उसमें जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स उसमें नहीं दिख रहे हैं। बल्कि जो साधारण लोग हैं, वो बेचारे थोड़ा बहुत नेचुरल खा के उनमें थोड़ा न्यूट्रिएंट्स की लेवल तो होती है। तो मैं हाई सोसाइटी के लोगों को मैं ज़्यादा देख रहा हूँ कि ये जो ज़्यादातर जंक फूड खाते हैं, ज़्यादातर ऑर्डर्ड फूड खाते हैं, ऑर्डर्ड फूड मतलब जो होटल का बोलो या जो भी है, पैक फूड बोलो, इस तरह से खाते हैं, तो उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो बैक्टीरियाज़ पनपने के लिए चाहिए वो नहीं है। इसीलिए ये सारा जग आजकल बढ़ता जा रहा है। इसलिए प्रायः हमने देख रहा हूँ कि आजकल बच्चे जो है, जो शादी करते हैं, शादी करने के बाद उनको 1-2 साल के बाद वो अगर वो प्रयत्न करते हैं बच्चा करने के लिए, तो उनको हो नहीं रहा है और उनको कुछ ना कुछ कमियाँ दिख रही है उसमें। पहले ज़माने में, आजकल मैं कहूँ आज से 25-30 साल पहले ही कह रहा हूँ, उस वक़्त का ज़माना ये था कि बच्चा ना हो इसलिए वो प्रयास करते थे और अभी बच्चा होने के लिए प्रयास कर रहे हैं, हो नहीं रहा है। तो कुल मिला के काफ़ी अभी इन दिनों में ये बड़ा ड्रास्टिक चेंज दिखाई दे रहा है सोसाइटी में कि बड़े बहुत सारे ऐसे बच्चे-बच्चियाँ हैं, कपल्स हैं कि जो बच्चा ना होने के लिए परेशानी है, डॉक्टर्स के पास घूम रहे हैं, अलग-अलग फाइलें, कितनी सारी फाइलें बनती जा रही हैं उनकी। और मैं तो ये मैं कई बार भी बोला था और अभी भी कहूँगा कि जो भी सुन रहे हैं, उनके अगर परिवार में या उनके परिचितों में कोई ऐसे बच्चे होंगे जो शादीशुदा हुए हैं और कुछ साल में, 2-4 साल में और शादी हुई है और उनको बच्चे नहीं हो रहे, उनको ज़रूर कहना ये जो इंजेक्शन देते हैं आर्टिफिशियली एग बनाने के लिए और जो भी प्रोसेस जो आजकल ये डॉक्टर्स करते हैं, इंजेक्शन गोलियाँ देते हैं, ये जो तुम्हारी नेचुरल प्रोसेस होती है शरीर की, सारी हैम्पर्ड हो जाती है, सारी बदल जाती है। तो ये गोलियाँ और इंजेक्शन ज़्यादा नहीं लेने चाहिए। इससे सारी जो नेचुरल प्रोसेस जो भगवान ने हमारे शरीर में रखी है, वो सारी गड़बड़ा जा रही है। तो इसलिए हमें प्राकृतिक हमारे हमारे शरीर में गड़बड़ी है तो हमें प्रकृति के ही सहारे जाना होगा। तो जाके कुछ देखो, ये जो प्राकृतिक है सारा, ये जो सिस्टम है, ये सारा प्राकृतिक है, तो हमें प्रकृति से सुधारना पड़ेगा।
इसी कंटेक्स्ट में, इसी पॉइंट को लेकर एक प्रश्न है मेरा आपसे कि जिस तरह से आपने बताया कि आजकल इंजेक्शंस का यूज हो रहा है और आर्टिफिशियली फर्टिलाइज करने की कोशिश की जा रही है, तो ये तो आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंड में आ गया है।
हाँ।
अलग अलग तरीकों से ये फर्टिलाइजेशन किया जाता है, आईवीएफ किया जाता है, मेडिकेशन पे रखा जाता है, सर्जरी की जाती है। तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि कितना इफेक्टिव है ये और साथ ही साथ कितना हानिकारक है ये, क्यों हमें ये प्रोसीजर्स करवाने चाहिए या हमें ये प्रोसीजर्स क्यों नहीं करवाने चाहिए? जी।
बिल्कुल, देखो ये क्या है ना, बिल्कुल ये जो आईवीएफ है या टेस्ट ट्यूब in vitro fertilisation वगैरह, ये जो आजकल सेंटर्स इतने खुले जा रहे हैं, खुलते जा रहे हैं, टेस्ट ट्यूब बेबीज़ के सेंटर्स इतने खुलते जा रहे हैं।
जी।
तो ये कहने का तात्पर्य ये अननेचुरल प्रोसेस है। देखो मैं तो अभी इसको थोड़ा-सा अगर ये पहलू अगर हमने थोड़ा-सा आध्यात्मिक पहलू भी अगर देखा जाए, चलो हमें शारीरिक तकलीफ है तो हम शारीरिक तकलीफ को सॉल्यूशन लेके हमें बच्चा अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है। पर कुछ-कुछ ऐसे भी मैंने कई पेशेंट्स को देखा हूँ, कई पेशेंट्स को देखा हूँ कि सब कुछ नॉर्मल है, डॉक्टर से बोलते हैं हाँ सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ नॉर्मल है, फिर भी बच्चा नहीं हो रहा है। तो मैंने ऐसे लोगों को कुछ जो लोगों का विश्वास है, जैसे लोग अपने कई कई लोग दिखाते हैं किसी ब्राह्मण को, ये वो जो भी जानकार होता है, भाई हमारे नसीब में है क्या नहीं बच्चा देखो ये वो, तो कोई बोलता है नहीं आपके ऐसा है, आपके अंदर वो दोष है, फलाना दोष है, ढिंगना दोष है। ऐसा वो भी एक तरह कई वो भी एक तरीका है जो समाज में लगभग लोग उसका अवलंबन करते हैं। तो कहने का तात्पर्य अगर अगर सचमुच मान लिया, चलो थोड़ी समय के लिए अगर मान लिया कि उनके जीवन में इस जन्म में अगर बच्चा ना हो, एक समय के लिए मान लिया जाए, अगर उन्होंने जोर जबरदस्ती से आईवीएफ से बोलो या टेस्ट ट्यूब से बेबी से बोलो, ये अगर बच्चा अगर उनको हुआ भी, अगर मान लो बच्चा रह गया, तो मैंने ऐसे कई ऐसे लोग देखे हैं, मैं ये कहीं सुनी नहीं कह रहा हूँ, मेरे सामने ऐसे लोग हैं जो उनको ऐसा उन्होंने टेस्ट ट्यूब से बच्चा किया और वो बच्चा पता नहीं कैसा जिस तरह से भी था, वो इस तरह से था कि उनको इतना इतना तकलीफ देता था, इतनी तकलीफ दिया था उसने, दे रहा था वो कि बल्कि वो बाद में जैसे बच्चा बड़ा हुआ 10-12 साल का हुआ है, बाद में वो माँ तो इतनी पछता रही थी कि भाई इससे अच्छा ना होता तो ठीक था, तो इतना तंग करा। अभी मेरा कहने का तात्पर्य ये नहीं है कि इससे होता है, पर कुल मिला के ये अगर इस तरह से भी अगर नज़र आते हैं तो ये भी हमें एक पहलू को देखना पड़ेगा कि ये सचमुच हमारे लिए उचित है या नहीं। तो ये जोर ज़बरदस्ती से भी अननेचुरल रास्ते से अगर हम कुछ चीज़ लाते हैं तो भी हमें शायद भोगना पड़ सकता है। अगर आध्यात्मिकता के अगर रूप में देखा जाए, अगर इस तरह से देखा जाए तो हमने ऐसे कुछ नज़रिए हमारे सामने पेशेंट को देखा। तो कहने का तात्पर्य अगर नेचुरल वे से अगर बच्चा हो, नैसर्गिक तरह से हो तो वही अच्छा होता है। ये जो आईवीएफ है या जो भी जोर ज़बरदस्ती से करते हैं, ये मुझे मतलब ये अननेचुरल लगता है, ये अननेचुरल रास्ता तो ना ले तो अच्छा है।
तो हम ये जानना चाहते हैं डॉक्टर साहब आपसे कि इन प्रोसीजर्स की हेल्प से कंसीव करना चाहता है तो लॉन्ग रन में उनकी बॉडी को क्या हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं या हो सकते हैं, ये आप इस पे थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
वही तो, अभी अगर इस तरह से अगर आर्टिफिशियल अगर आपको रास्ते अपनाने हैं तो कुल मिला के हमारी जो नेचुरल प्रोसेस है वो तो रुक गई। जो हमारे अगर हम अपने आप को अगर डेवलप करके, अपने आप में अगर बदलाव करके, अगर हम उसको उस सिस्टम को अगर हम सुधारने का अगर चांस था, उस चांस को तो हमने रोक दिया। तो कुल मिला के ये हो सकता है बस, और तो क्या। बाकी तो मैं ये कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि हम उसको नेचुरली नहीं सुधार सकते। हाँ, बाकी जैसे अभी कई कई पेशेंट्स हैं, अभी कई हमारे मैंने कई महिलाओं को देखा, कई बच्चों को देखा जिनका एकदम यूट्रस रूडिमेंट्री होता है। रूडिमेंट्री मतलब जो कुदरती उसका बाय बर्थ जो गर्भाशय की जो साइज़ होनी चाहिए जितनी, उससे एकदम छोटी है। तो जिनको कई बच्चों में ऐसा बहुत हार्डली होता है, कई बच्चों में तो उनको मेंसेस आते ही नहीं है। तो वो 20, 22, 25 साल के भी ऐसे बच्चे हमारे पास आए थे कि जिनको मेंसेस आते ही नहीं। तो स्वाभाविक उनको चेक किया तो उनका गर्भाशय एकदम छोटा था, तो अनडेवलप्ड था। जो अनडेवलप्ड है तो उसमें चांस ही नहीं है, तो उसमें चांस ही नहीं तो हो ही नहीं सकता, ये बात तो है। वैसे ही पुरुषों में होता है, पुरुषों में अनडिसेंडेड टेस्टिस होते हैं, तो उनके वहाँ टेस्टिस ही नहीं होती, तो वहाँ स्वाभाविक है वहाँ पर शुक्राणु बनना ही है। तो ऐसे इनको तो पुरुषों को तो ऐसा शुक्र तो बनना ही नहीं है। तो ऐसे बहुत रेयरली भी होते हैं कि जिनको चांसेस बहुत ही होते नहीं है, तो उनको बच्चा होने का कोई चांस होता नहीं, जिनके रूडिमेंट्री यूट्रस हो या जिनको अनडिसेंडेड टेस्टिस हो, तो ये कारण बन सकता है।
तो ये बात तो स्पष्ट हो गई है यहाँ पे कि हमें लाइफस्टाइल में चेंज करना बहुत जरूरी है। जो हमारी डिपेंडेंसी बढ़ गई है पैक्ड फूड पे, और हम जो मार्केट से पैक्ड फूड खरीदते हैं, इंडस्ट्रियल फूड खरीदते हैं, डॉक्टर साहब ने पहले भी हमें काफी बार अपने स्वास्थ्य संजीवनी के एपिसोड्स में बताया है कि जिस तरह से हमारी डिपेंडेंसी बढ़ी है और हम नेचुरल चीजों से हटके हमने पैक्ड फूड, रेडीमेड फूड पे डिपेंडेंसी बढ़ाई है, उसकी वजह से हमारा हार्मोनल इम्बैलेंस होता है बॉडी में, जिस वजह से नेचुरल प्रोसेसेस बंद हो जाती हैं। तो हमें नेचुरली जीना फिर से शुरू करना पड़ेगा। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो, फ्रूट्स हो, सैलेड्स हो, काढ़ा हो, और बहुत सारे डॉक्टर साहब ने पहले के एपिसोड्स में बताए हैं, मिलेट्स के बारे में बताया है, तो उसका इंटेक वो सब लेना हमें फिर से शुरू करना पड़ेगा। ये अपने लिए तो फायदेमंद है ही, आगे आने वाली जनरेशन के लिए भी उतना ही फायदा करेगा। तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं, जो मेडिकल प्रोसेसेस हैं, जो प्रोसीजर्स हैं, जैसे कि आईवीएफ हो गया, सर्जरी हो गई या मेडिकेशन हो गई, अगर ये अननेचुरल प्रोसेस को बंद कर देते हैं और हार्मफुल होते हैं महिला के लिए या पुरुष के शरीर के लिए, तो नेचुरल तरीके से कैसे हम फर्टिलिटी से रियायत पा सकते हैं? प्लीज।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, ये अब देखो अगर मैं अभी जो अभी जैसे इसका सॉल्यूशन ही समझ लो, infertility का सिंपल सॉल्यूशन ही समझ लो कि क्या कर सकते हैं कि जो हमें नेचुरली इसको हमें करना है। हाँ, देखना कि जिसमें प्रोसीजर ज़रूरत होती है, अभी जैसे किसी-किसी महिलाओं में अगर ट्यूब बंद ही हो, हाँ, तो बंद हो तो उसको फिर खोलना पड़ेगा, जो अभी आजकल की टेक्नोलॉजी से हमें उसका उपयोग ले सकते हैं।
अगर ट्यूबल ब्लॉकेज हो तो ट्यूबल ब्लॉकेज खोला जा सकता है, ठीक है।
जी।
पर जहाँ पर सब कुछ नॉर्मल है, क्योंकि ज़्यादातर केसेस मैंने 90% केसेस देखा हूँ, 90% कह रहा हूँ कि जिनमें सब कुछ नॉर्मल है फिर भी नहीं हो रहा है। किसी किसी में ट्यूबरकुलोसिस, किसी किसी में कुछ हार्मोनल इम्बैलेंस, जैसे थायराइडिज्म बहुत होता है तो उसमें ना रुकना ये वो, तो वो बैलेंस कर सकते हैं और बच्चा रुक सकता है। पर सब कुछ नॉर्मल होते हुए भी न होना, ये बड़ी बात होती है, क्योंकि डॉक्टर्स तो कई मैंने देखा पेशेंट्स तो आते हैं कपल्स का, हाँ सब कुछ नॉर्मल है फिर भी नहीं रुक रहा, सब कुछ नॉर्मल फिर भी। तो उनके लिए, और मैं कहूँ जिनको अगर कुछ हार्मोनल इम्बैलेंस है और जिनके शरीर में बैक्टीरिया मैंने बताया था, जो अगर बैक्टीरिया फ्लोरा अगर जिनके शरीर में मेंटेन नहीं हो, तो उनके लिए मैं अभी जो प्रोटोकॉल दे रहा हूँ, ये प्रोटोकॉल जो गए बार भी आपने जैसा अभी बताया था मिलेट्स वो तो है ही है, और भी कुछ जैसे काढ़े होते हैं, कुछ तेल होते हैं जो हमें पीना है, जो हमारे सिस्टम को सुधार सकते हैं। साथ साथ ज़रूर हम जो हमारे रूटीन में जो प्राकृतिक चीज़ होती है, जैसे सूर्य प्रकाश में बैठना, योगासन, प्राणायाम, जैसे महिलाओं में अगर पाद पश्चिमोत्तानासन, हलासन, ऐसे अगर आसन करते हैं तो उनको यूट्रस पर थोड़ा प्रेशर आता है और वो यूट्राइन फंक्शन जैसे अपने ओवरीज पर प्रेशर आता है तो ओवराइन फंक्शंस वगैरह जो होते हैं वो काफ़ी मेंटेन रहते हैं। तो जिस तरह से योगासन का सहारा ले, सूर्य प्रकाश में बैठें, बाकी जो बाकी नियम Ayurveda सभी लोग जानते ही हैं, जो सत्संगों में जिन्होंने सुना है तो सब उस तरह से करना ही है। और साथ साथ अभी रही बात थोड़ी सी जो दवाओं के रूप में या जैसे काढ़े के रूप में, तो उस तरह से है कि जैसे हमें कई बार भी बताया था, जो नॉर्मली जो महिलाओं में प्रॉब्लम होता है पीसीओडी में, वो होता है जैसे इमली के पत्ते मैंने बताया था, इमली के पत्ते वो अगर आप उसका काढ़ा एक सप्ताह लें, दूसरा सप्ताह सहजन के पत्ते या मोरिंगा के पत्ते होते हैं जिसको ड्रमस्टिक बोलते हैं इंग्लिश में, उसके अगर सहजन जो लंबी फली होती है उसके अगर पत्तों का अगर आप एक सप्ताह काढ़ा ले, बाद में अगर पीपल के पत्ते होते हैं, पीपल के पत्तों का अगर एक सप्ताह काढ़ा ले, नीम के पत्तों का ले, पान खाते हैं जो हम भोजन के बाद जो पान खाते हैं, नागरवेल का पान जिसको बोलते हैं, उसका काढ़ा ले एक सप्ताह, कंधी के पत्ते ले, और बाद में आम के पत्ते ले, आम का जो पेड़ का खाते हैं उसके। तो कुल मिला के जो आपने पत्ते सुने हैं ये उनका सारा एक एक सप्ताह काढ़ा ले। काढ़ा बनाने का तरीका एकदम सिंपल है, 10 मिनट में बन जाएगा। काढ़ा पानी रखो, एक आध गिलास पानी उबालने के लिए 100-120 ml हो, वो पानी उबलने लग जाए, उसमें पत्ते अंदाज से थोड़ा डालें, इमली के छोटे छोटे पत्ते होते हैं अंदाज से थोड़े से डालें, सहजन और मोरिंगा भी छोटे पत्ते होते हैं वो भी अंदाज से थोड़े डालें, पीपल के पत्ते बड़े होते हैं तो 3-4 पत्ते डालें, नीम थोड़े अंदाज से 15-20 डालें, पान होता है जो हम खाते हैं उसके 2-3 पत्ते डालें, कंधी के पत्ते छोटे होते हैं इस तरह से वो भी 4-5 पत्ते डाल सकते हैं, आम के पत्ते बड़े होते हैं तो 2-3 पत्ते वो भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप पत्तों का अगर आप काढ़ा पियेंगे एक एक सप्ताह तो आपके जो फंक्शनल डिस्टर्बेंस है, जो आपका फंक्शनल डिस्टर्बेंस है, जो आपके ओवरीज में जो प्रॉपरली एग नहीं बनता है, वो बनने में मदद होती है। वह सारा प्रोसेस मतलब वो वही होगा जो सुधर जाएगा। अभी जो हमने बताया था कि वो हार्मोन बनना, हार्मोन को बराबर से उसको अपने टारगेट सेल पे ले जाना, जो है सारा प्रोसेस वो सारा मेंटेन होने लग जाता है। और साथ साथ एक काढ़े जब पियेंगे उसके आधा घंटे के बाद आपको तेल का सेवन लेना है। तेल 3 प्रकार का तेल महिलाओं के लिए और पुरुष के लिए, सब जो बता रहा हूँ मैं दोनों के लिए भी चलना है। पुरुष में भी करना है जिसमें शुक्र कमी है, और स्त्री को भी करना है जिनमें कोई प्रॉब्लम है। तो तेल जो पीना है आपको नारियल का तेल, नारियल का तेल जो होता है शुद्ध नारियल का तेल ले, घानी का 2 चम्मच पिए, जैसे काढ़ा पिया उसके आधा घंटे के बाद वो 1 सप्ताह पिए। दूसरा सप्ताह कुसुम का तेल पिए, कुसुम का तेल जिसको करड़ई का तेल बोलते हैं महाराष्ट्रियन लोग, और बाकी और भी जगह कुछ ज़्यादातर महाराष्ट्र में वो तेल पीते हैं, इससे वहाँ पर करड़ई का बोलते हैं। कुसुम का तेल अगर आप ऑनलाइन देखो तो आपको पता चल जाएगा, तो वो तेल आप पी सकते हो। तीसरा तेल होता है राम तिल तेल, जिसको नाइजर सीड ऑयल बोलते हैं, वो भी काले काले बीज होते हैं लंबे लंबे, तो उसको रामतिल तेल अगर आप वो भी आप ऑनलाइन देख सकते हो, मंगवा भी सकते हो। तो वो तेल आजकल अवेलेबल है वैसे। तो वो अगर आप एक एक सप्ताह उसका 2-2 चम्मच सेवन करते हैं काढ़े के आधा घंटे के बाद, तो आपके सिस्टम में बदलाव होना शुरू हो जाएगा। और आखिर में जैसे आपने बताया कि लिटिल मिलेट्स एक ऐसा मिलेट है, उसको कुटकी कहते हैं, जो स्त्री में हो तो उनके अंगों में और पुरुष हो तो उनके अंगों में, वहाँ पर बराबर अपने जो जेनिटल ऑर्गन्स है वहाँ पर काम करते हैं उसके फाइबर्स। तो लिटिल मिलेट का सेवन 3 दिन लगातार करें, और बाकी की जो मिलेट्स है, foxtail millet, brown top millet, barnyard millet और कोडो मिलेट, वो एक एक दिन का उसका सेवन करे। और उसमें भी फर्मेंटेड पोरेज खाए तो ज़्यादा फास्ट काम करेगा। और फर्मेंटेड पोरेज कैसा बनाया जाता है, आप यूट्यूब में अगर देखेंगे मिलेट फर्मेंटेड पोरेज, तो आपको उसके सारे प्रोसेस आपको यूट्यूब में मिल जाएगी, तो आप उस तरह से खा सकते हो।
तो ट्रीटमेंट में डॉक्टर साहब आप हमारे महिलाओं दर्शकों को कुछ मेडिसिन अगर रेकमेंड कर पाए तो, कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन।
रही बात कुछ मेडिसिन की, अगर आपको कुछ मेडिसिन का चाहिए तो अपने अपने आश्रम में तो फेमीटैब, फेमी केयर जो अपने वो पेटेंट मेडिसिन है वो आप लेंगे तो उसमें वो मेडिसिन डाली हुई है ये infertility के लिए। साथ साथ पेशेंट्स अगर हमारे सामने आते तो उनको जैसे सिम्टम्स है, जो जो तकलीफ है उस हिसाब से दवाई दी जाती है। कॉमनली जो मेडिसिन होती है जो हमने कई बार बोले तो वो होगी अरोमो नाइट्रेटम नाम के एक और मेडिसिन होती है वो हम देते हैं। और जैसे मैं बताया कि पेशेंट्स अगर सामने हो तो उस हिसाब से मुताबिक हम उनको होम्योपैथिक मेडिसिन सजेस्ट कर सकते हैं। तो ये सॉल्यूशन अगर आप लेते हैं तो काफ़ी हमने पेशेंट्स में रिजल्ट लिया हुआ है और ये प्रूव्ड है। ये फार्मूला भी हमने अभी मैं जो आपको काढ़ा बताया, तेल बताया, ये लिटिल मिलेट्स बताया, वाकई ये नेचुरल तरीके से आपके सिस्टम को सुधारते हैं और आपका फिर जो एक जो कमज़ोर है तो वो बलवान बनता है।
और सुदृढ़ बनता है और वो आपको बच्चा होने में मदद करता है। पुरुष में अगर शुक्र की कमी होती है, शुक्र बढ़ता है और उस हिसाब से उनको ये सॉल्यूशन मिल सकता है और बच्चा रुकने में कोई परेशानी नहीं होती। ये हमने देखा है और ये ज़रूर कर सकते हैं जो दर्शक देख रहे हैं। अब जिनके अगर वो ना हो तो उनके परिचित किसी को लोगों को भी आप ये बता सकते हो।
जी, धन्यवाद आपका डॉक्टर साहब बहुत बहुत। मैं महिला दर्शकों को बता दूं कि प्रोसेस नेचुरल है हमारी बॉडी में और हमें उसे नेचुरल तरीके से ही ठीक करना चाहिए, क्योंकि वो जो ठीक होगी तब वो जड़ से होगी। हमें थोड़ा लग सकता है पर वो आपको एक परमानेंट आराम देगी और आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी देगी। पिछले एपिसोड्स में जब हमने मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स की बात की थी तब भी डॉक्टर साहब ने इन पत्तों के बारे में बताया था, इसके काढ़े के बारे में बताया था कि आपको एक पत्ते का काढ़ा एक हफ्ते लेना है, फिर दूसरे हफ्ते में दूसरे पत्ते का काढ़ा लेना है। ऐसे ही आपको तेल का कोर्स करना है, पहले हफ्ते में एक तेल पीना है, फिर दूसरे हफ्ते में दूसरा तेल पीना है। तो जब आपको लगे कि आपकी प्रोसेस नेचुरल हो गई है, आपको रिलीफ है, तो आप ये तेल लेना बंद कर सकते हैं। ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन डॉक्टर साहब ने आज बताई हैं, मैं एक बार दर्शकों को बता दूं फिर से, जब हमने पहले विमेन हेल्थ केयर सीरीज के एपिसोड्स के बारे में चर्चा की थी तभी डॉक्टर साहब ने ये मेडिसिन रेकमेंड की थी। इनका कोर्स आप लें, आपका जो भी प्रोसेस जब नेचुरल हो जाए तो आप इन मेडिसिन को बंद कर सकते हैं। समय लग सकता है पर हमें पेशेंस रखने होंगे क्योंकि हमें इन प्रॉब्लम्स को जड़ से ठीक करना है। हम ये नहीं कहते कि आप मेडिकल रिकमेंडेशंस ना लें, डॉक्टर्स के पास ना जाएं, बिल्कुल जाएं। आपकी जो भी तकलीफ है आप डॉक्टर्स को जरूर रेफर करें, पर एक हमारी जो रिकमेंडेशन है, पहले किसी भी बीमारी को, तकलीफ को नेचुरली ठीक करने का प्रयास करें। मेडिटेशन, योगा, प्राणायाम से तो बहुत सारी बीमारियां हैं जो स्वाभाविक रूप से ठीक हो जाती हैं। तो नेचुरली शुरू करते हैं और अपने जो भी विश्वसनीय डॉक्टर हैं उनकी रिकमेंडेशंस लेते हैं और जरूर समय के साथ ये नेचुरल तरीकों से आपको रिलीफ मिलेगा, ऐसी हमारी आशा है। धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत एक बार फिर से हमारे शो में जुड़ने के लिए।
सभी को मेरा नमस्कार, खूब खूब धन्यवाद सबको।
आपके जो इलाज हैं वे महिलाओं को सही दिशा देते हैं, सही समझ देते हैं। विमेन हेल्थ केयर सीरीज पे चर्चा हमारी जारी रहेगी। अगले हफ्ते हम बात करेंगे महिलाओं में होने वाले कैंसर के बारे में, जैसे कि ब्रेस्ट कैंसर, सर्वाइकल कैंसर। तो सभी महिला दर्शक हमारे साथ जुड़ी रहें स्वास्थ्य संजीवनी में। आज के लिए बस इतना ही। मेरी और पूरी मंगलमय टीम की तरफ से आप सभी को नमस्कार।